हेलो एवरीवन, मैं पूजा और दोस्तों स्वागत करती हूँ आपका अपने इस छोटे से चैनल पर। सर्दियाँ जैसे कि अब बढ़ रही हैं दिन बर दिन, तो हाथ पैरों के फटने की यानी उनमें दरारें पड़ने की या किसी तरीके के सूखेपन की समस्या हमारे सामने ज़्यादा आएगी। अगर इसको समय पर ना देखा जाए, संभाला जाए, तो ये बहुत बड़ी समस्या भी हमारी स्किन के लिए बन सकती है। अगर आप भी इस समस्या से इस समय गुजर रहे हैं तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सिंपल सॉल्यूशन है दोस्तों, लगाने का तरीका आपको ठीक रखना है। और हाँ, यहाँ पर मैं होम रेमेडी नहीं बता रही हूँ क्योंकि होम रेमेडीज़ जो हैं वो बहुत टाइम ले लेती हैं। अगर आपके अभी हाथ फटे हुए हैं और उनको आप क्योर करना चाहते हैं तो ये तरीका आपके लिए बेस्ट रहेगा जो मैं अभी आपके साथ शेयर करूँगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ले लेना है एक टब या कोई भी ऐसा बड़ा बर्तन जिसमें आपके पैर आराम से डिप हो सके, कोई बाल्टी भी आप ले सकते हैं। दो से ढाई लीटर तक पानी डालिए उसमें और पानी जो है गर्म होना चाहिए और इतना गर्म होना चाहिए कि आपके पैर आराम से आप डिप कर सके, बहुत ज़्यादा गर्म या नॉर्मल भी ना हो। आपको लेना है एक चम्मच नमक और नमक भी बिल्कुल नॉर्मल वाला जो हम किचन में इस्तेमाल करते हैं वही। गर्म पानी में नमक डालिए, उसको थोड़ा मिक्स कीजिए और अपने पैर उसमें डिप कर लीजिए दो से तीन मिनट तक। आराम से डिप कीजिए और दो से तीन मिनट बाद आप कोई भी ऐसी चीज़ जो कि खुरदुरी हो, जिसमें हम मैलखोरा जिसको हम बुलाते हैं, मिट्टी के आते हैं, या फिर कोई भी ऐसा जिसे आप अपनी एड़ियों को और डेड स्किन को रब कर सकें, वो ले लीजिए। आप यहाँ पर कोई भी स्पॉन्ज ले सकते हैं या स्क्रबर ले सकते हैं, हल्का जो स्किन पर इस्तेमाल किया जा सकता है, या फिर अगर आपके पास एड़ियाँ घिसने के लिए जो आप इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं, उससे अपनी एड़ियों को घिसिए। अगर आपकी एड़ियों में दरारें बहुत ज़्यादा हैं तो ध्यान रखिए आप गर्म पानी में पैरों को थोड़ा ज़्यादा देर तक डिप करेंगे ताकि जो दरारों में जमी गंदगी है वो आराम से निकल सके। आप छोटी सी ब्रश का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, कोई पुरानी टूथब्रश ले लीजिए जो थोड़ी सी हार्ड हो, जिसके ब्रिसल्स जो है थोड़े हार्ड हो चुके हों, तो उससे भी अपनी एड़ियों को आप रगड़ सकते हैं। बेसिकली आपको अपनी एड़ियों में जमी गंदगी या जहाँ से आपकी स्किन फटी हुई है वहाँ से स्किन को साफ़ करना है। अगर आप नींबू का इस्तेमाल करना चाहें, आपको वो चीज़ सेफ़ लगती है, आपकी स्किन के लिए सेफ़ है, तो उसमें आप नींबू भी डाल सकते हैं पानी के अंदर ताकि जो गंदगी है वो और अच्छे से निकल सके। तो पैरों को धोने के बाद आप पैरों को नॉर्मल पानी से फिर से धो लीजिए, यानी बिना नमक वाले पानी से फिर से धो लीजिए, साफ़ पानी से, लेकिन गुनगुने पानी से ही धोइएगा। फिर आप अपने तौलिए की सहायता से पैरों को सुखा लीजिए। सुखाने के बाद जो डेड स्किन है, जो भी आपकी एड़ियों पे है या अंगूठे की स्किन पर है, यानी पैर का जो अंगूठा होता है या पैर की जो उंगलियां हैं उन पर डेड स्किन है, छोटी-छोटी गांठें, हार्ड स्किन हो गई है, छोटी-छोटी गांठें सी आपको नज़र आ रही हैं, उनको आप नेल कटर की सहायता से हल्का-हल्का कट करते हुए निकाल लीजिए।
इसमें दर्द नहीं होगा। अगर आपकी स्किन डेड है, आराम से कटिंग के द्वारा निकल आएगी, यानी जब आप नेल कटर से उसको कट करेंगे वो आराम से निकल आएगी। जैसे हमारे नेल्स के साइड में जो ये नेल क्यूटिकल्स होते हैं, इनको जब हम नेल कटर से काटते हैं, जब ये हार्ड हो जाते हैं तो उसमें दर्द नहीं होता है। ठीक वैसे ही उसमें भी दर्द नहीं होगा। जो भी डेड स्किन है, आप धीरे धीरे पेशेंस रखिएगा, आराम से निकालिएगा, आपको अपने स्किन को डैमेज नहीं करना है। तो जितना मोटा मोटा निकल सके उसको निकाल लीजिए। तो अब आपको सिंपली ये क्रीम इस्तेमाल करनी है जो कि है कोटारेल क्रीम। और ये जो क्रीम है ये बिल्कुल ड्राई स्किन के लिए ही होती है, आपकी एड़ियों के लिए ही होती है। और इसको आपको लेना है और जहाँ जहाँ पर आपकी स्किन जो है ड्राई है, फटी हुई है, उस पर बहुत अच्छे से अप्लाई कर लेना है। तो ये क्रीम लगाने के बाद आपको आराम से जुराबे पहन लेनी है, क्योंकि अगर जुराबे नहीं पहनेंगे आप तो वो क्रीम जो है आपकी चप्पलों पर, आपके बिस्तरे पर लग सकती है। तो क्रीम आपको लगाने के बाद जुराबे पहन लेनी है और सो जाना है आराम से। अगर आप रात के समय ये काम नहीं करना चाहते हैं या फिर आप बिज़ी रहते हैं तो सुबह ये क्रीम आप नॉर्मली पैरों को धोने के बाद, नहाने के बाद पैरों पर लगाइए, जुराबे पहनिए, जूते पहनकर निकल जाइए। तो ये काम भी आप कर सकते हैं। लेकिन सोते वक्त अगर आप ये काम करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। उस टाइम पर मूवमेंट कम रहती है पैरों की, तो आराम से हम बिस्तरे में पैर गर्म भी रहते हैं सर्दियों में, तो ये प्रॉब्लम आपकी जल्दी सॉल्व हो जाएगी। पाँच से सात दिन में आपको बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट इससे मिल जाएगा। अब जो बात आपको ध्यान रखनी है, सिंपल है, अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा और बहुत पुरानी है तो डॉक्टर से कंसर्न ज़रूर कीजिएगा। ये जो दवाई मैंने आपको बताई है ये ड्राई स्किन के लिए है। जैसे हमारे हाथ फट जाते हैं, हम सब्ज़ी काटते हैं तो हमारे जो अंगूठे की जो ये स्किन होती है ये भी ख़राब हो जाती है, तो यहाँ पर आप आराम से इसको लगा सकते हैं। यानी नॉर्मल डैमेज है, नॉर्मली ड्राई स्किन है, उस पर इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पैरों के लिए तो ये स्पेशली बहुत अच्छा काम करेगी। इसमें जो स्मेल होती है वो बहुत हल्की होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं होती है, तो इस चीज़ से मत घबराइएगा कि इसकी स्मेल कैसी होगी। जो इसके अंदर इंग्रेडिएंट है वो सेफ़ हैं, लेकिन उनको एक हद तक ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आप ऐसा नहीं है कि बस इसी के पीछे पड़े रहें और लगाते रहें। जैसे ही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए फिर इसको आप दो से तीन दिन में इस्तेमाल कीजिए। और अगर आपको लगे सर्दियों सर्दियों में आप इसको रेगुलर, यानी दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तीन महीने तक आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ये क्रीम जो है वो सर्दियों में ही अच्छा काम करेगी, गर्मियों में आपको ज़्यादा चिपचिपी लग सकती है क्योंकि इसमें यूरिया होता है जो कि स्किन के लिए क्रीम बेस यूरिया होता है जो कि स्किन को मॉइस्चराइज़ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। ये वो यूरिया नहीं है जो पेड़ों में डाला जाता है, इस बात का ध्यान रखिए, यानी पौधों में, फसल में डाला जाता है, वो यूरिया नहीं है, जो स्किन के लिए बेनिफिशियल होता है वही है। इसका आप नॉर्मली इस्तेमाल कीजिए, दो से तीन महीने तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। गर्मियों में आप अपना नॉर्मल कोई भी लाइट वेट मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कीजिए, फिर से सर्दियाँ आएँ फिर से इसको आप कंटिन्यू कर सकते हैं। पचास ग्राम की ये पैकेजिंग है जो कि सत्तर से पचासी रुपये की आती है। अगर इसके रेट की बात करूँ तो जो इस पर प्रिंट है वो एट्टी थ्री है और मुझे ये सेवेंटी फाइव में मिली है। और अगर आप मेडिकल स्टोर से लेते हैं तो इतने की पड़ेगी, अगर आप ऑनलाइन जाते हैं तो आपको ये एक सौ दस रुपये के आसपास ही पड़ेगी, क्योंकि ऑनलाइन जब आप लेते हैं तो उसकी कॉस्ट थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाती है। कोशिश कीजिएगा अपने नियर बाय किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसको ले सकें या उनको ये दिखा कर भी ले लीजिएगा। इसकी एक पिक, इस क्रीम की एक पिक मैं वीडियो के एंड में लगा दूंगी, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जाकर अपने केमिस्ट को दिखाइए, वो आपको निकाल कर दे देंगे, या आप उनको ऑर्डर कर दीजिए कि भाई मुझे ये चाहिए तो आप ला कर दे दीजिए, तो वो भी एक अच्छा ऑप्शन है, वो भी आप कर सकते हैं। ऑनलाइन लेना चाहें तो उसका अमेज़ॉन का लिंक मेरे पास है, वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं अगर आप वहाँ से लेना चाहते हैं। तो दोस्तों ये सिंपल सा सॉल्यूशन है। अगर आप फटी हुई एड़ियों, फटे हुए पैरों, हाथों से जूझ रहे हैं और क्रीमें काफ़ी इस्तेमाल कर चुके हैं तो सिंपल ये क्रीम है, सिंपल सॉल्यूशन है, बहुत अच्छा काम करता है। आप यकीन मानिए दो दिन में ही रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। सात दिन तक तो आपकी प्रॉब्लम ख़त्म ही समझो हो जाएगी, लेकिन प्रॉब्लम ज़्यादा है तो थोड़ा टाइम भी लग सकता है। आप अपने डॉक्टर की सलाह या किसी भी डर्मेटोलॉजिस्ट की सलाह भी ले सकते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम अगर ज़्यादा हो जाती हैं तो हमारे लिए नुकसानदायी हो सकती हैं। डीप चली जाए ऐसी समस्याएं तो उसका इलाज करना थोड़ा मुश्किल होता है और इंटरनल भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत पुरानी है, बहुत ज़्यादा है, तो अपने डॉक्टर को दिखाना ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हाँ तो लाइक कीजिएगा, ऐसी ही और वीडियो भी देखना चाहते हैं फ्यूचर में तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। आपके कोई आसपास है जो इस प्रॉब्लम को अभी फेस कर रहा है तो उनके साथ भी आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, खूबसूरत आप अपने आप लगेंगे। Bye bye.